सर अभी चूँकि झारखंड का जिक्र आया, भारतीय जनता पार्टी का जिक्र आया, मुझे लगता है कि कांग्रेस पार्टी कंफ्यूज है सर। पत्थलगड़ी का जो आंदोलन था वो कह रहे थे कि आदिवासी कहीं से आए। यदि इनके नेता कहते हैं कि आदिवासी हैं और आदिवासी यहाँ के परमानेंट बासिंदे हैं, तो आदिवासी और वनवासी की परिभाषा पहले कांग्रेस को समझनी चाहिए कि उनका नेता कुछ कह रहा है और लीडर जो है कुछ कह रहा है। पत्थलगड़ी आंदोलन ये था कि आदिवासी कहीं बाहर से आए और जब से बाहर से आए तो उन्होंने पत्थर लगाया हुआ था। दूसरा जो मैं, मेरा प्रश्न है सर मंत्री महोदय से कि मैं जिस इलाके से आता हूँ, आज ही अखबार में आया है, मैं लगातार ये बातें कह रहा हूँ कि मेरे इलाके में 1901 में आदिवासी का पॉपुलेशन 35 परसेंट था और मुसलमानों का पॉपुलेशन 9 परसेंट था। आज 2022 में, आज 2022 में आदिवासी का पॉपुलेशन 24 परसेंट है और मुसलमानों का पॉपुलेशन 35 परसेंट है। ये मैं पूरे देश में समझने के लिए कह रहा हूँ, मुझे हिंदू मुसलमान आदिवासी से लेना देना नहीं है। मेरा मंत्री महोदय से आग्रह है कि जो आज का कानून कहता है कि यदि आप इस तरह से धर्म परिवर्तन करेंगे, यदि किसी इलाके की डेमोग्राफी बदलेगी तो उसके रिजर्वेशन के ऊपर आपने कभी सोचा है? क्योंकि इस कारण से हमारे यहाँ डिलिमिटेशन नहीं हुआ है। पूरे देश भर में, पूरे सभी जगह पूरे देश में डिलिमिटेशन हो गया, झारखंड में नहीं हुआ, क्योंकि उसकी एक आदिवासी की सीट लोकसभा की और तीन आदिवासी की सीट विधानसभा की घट रही है। तो आदिवासियों का जो पॉपुलेशन घट रहा है, इसके बारे में आप क्या कहेंगे? और तीसरा, हमने किसी को भीख नहीं दिया है। ये कांग्रेस पार्टी है जिसके नेता और उनके बेटे का जो है उत्तर प्रदेश के तत्कालीन मुख्यमंत्री, तत्कालीन मुख्यमंत्री ने जूता उठाया उस वक्त के उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री ने भी और बिहार के मुख्यमंत्री ने भी।
Will take care. Please, please finish.
मैंने तत्कालीन, मैं 75, 76 की बात कर रहा हूं, मैं आज की बात नहीं कर रहा हूं। और ये सारे फोटोग्राफ हैं, चाहे वो नारायण दत्त तिवारी हो और जगन्नाथ मिश्रा हो।
Nishikant, please conclude, please conclude.
तो आप जो है लोगों को भीख देते हैं, आप लोगों को गरीब बनाते हैं, हमने उनको अधिकार दिया है और आदिवासियों को भी अधिकार मिलना चाहिए।
Please conclude. Shri Maluk Nagar, Shri.